इंटर्व्यू मेरा बहुत बहतर था पिछले बार से और मैं पहले तीन इंटर्व्यू और दे चुका हूं नहीं उन्होंने टैफ से पूछा नहीं करेंड से पूछा और 1991 से लिब्राइशन पॉलिसी, GM क्रॉप, Green Revolution कुछ भी पूछ रहे थे पूछा था PLI स्कीम के बारे में बहुत बात करें जिसका मुझे बहुत फुल फॉर्म तक याद नहीं था मैं को आइडिया था कि PLI स्कीम क्या करती है मुझे तरह हर स्प्रेंट के लाइफ में हर्डल्स रहता है कुछ लखी रहते हैं जल्दी निकल जाते हैं बट कुछ मेरी तरह हैं जो पांच अटेम लगाते हैं निकलने में तो मेरा फिफ्ट अटेम में IPS हुआ बीच में मैं डिप्रेशन में भी रहा एक डेड़ साल तक बट आई उट से कि हर किसी के लाइफ में आता है आप यह नहीं बोले कि आप ही जो है बस दुख्या रहे हैं और आप ही की जिंदगी में हो और फिर कम बैक करें फाइट करें और इंसी आएम यह तो इवन यू के साथ में रहे जैसे मैं रियासर से कभी फोन करो कभी परिशानी होती थी तो में रियासर से बात को लेता था उनका मैं आया हूं यूपसी भवन आप सभी जानते हैं यूपसी के इंटर्वी चल रही है इस साल 2022 की और कई ऐसे कंडिडेट हैं जो अपने किस्मत आजमार हैं इस बार आज आने का खास मतलब यह भी है कि हमारे साथ अज स्पिसल गेस्ट है मुखविला सर आप में कैसे पर इंटर्वी आपको इंटर्वीव मेरा बहुत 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 था पिछले बार से और मैं पहले तीन मैं इस बार मैं दिल्ली जब आया तो अपने मेंटर से भी मिला और उन्होंने थोड़ा-थोड़ा मुझे हिंट भी करा कि कहां मैं चीजों को सही कर सकता हूं तो और भी लोगों से मिला अपने फ्रेंड से मौक देता था फैनली मुझे लगा कि एंड में सबसे अची बात ह साइंगे तो एक्सेस नहीं करना है चार-पांच-छे मौक इस सफिशेंट तो नो हाओ वाट और यूर मिस्टेक्स एन हाओ कैन यू लर्न फ्रॉम इट तो चार-पांच-छे मौक किस तरह से पूछेंगे थे इंटेव में अगर हम डैफ की बात करें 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 और ऑप्शन कुछ ऐसे कोशन जो आपको लगते हैं कि पूछे गए थे आपसे और आप हमें बताना चाहते हैं कुछ ऐसे कोशन जो आपको लगा कि हाँ एक अच्छा कोशन पुछा गया है एंटुरू कोई बहुत स्पेसिफिक कोशन तो ऐसा नहीं था बट उन्होंने पूछा था पी एलाई स्कीम के बारे में बहुत बात करें जिसका मुझे बहुत फुल फॉर्म तक याद नहीं था बट आई वाइडिया था कि पीलाई स्कीम क्या करती है तो मैंने उस पर बात किया कि बहुत स्टेटल रहा है मुझे तहरा स्पेंट के लाइफ में हर्डल्स रहता है कुछ लखी रहते हैं जल्दी निकल जाते हैं बट कुछ मेरी तरह है जो पांच अट्रम लगाते हैं निकलने में तो मेरा फिफ्ट अट्रम में आई-पिस हुआ उससे पहले मैंने स्टार प्रश्चन में भी रहा एक डेट साल तक बट आई-उट से कि हर किसी के लाइफ में आता है आप यह नहीं बोले कि आप ही जो है बस दुख्यार है और आप जिन्दगी में हो और फिर कमबैक करें फाइट करें और यहां यहां तो यह तो आउन्स आएंगे बट यहाव तो होते हैं जहां पर दी मोटिवशन आई वो छोड़ देते हैं हार मान लेते हैं लेकिन सर ऐसे थे जो लास्ट वक्त तक गए और जो मंजिर जिदी देती हैं कि हमें सिल्ट सर्वेस्स करक करना है और और करें कि आप सर से बहुत कुछ सिखेंगे कि क्या स्ट्रटेजी होना ज कि सरे स्ट्रटेजी की बात के प्रिपरेशन कैसे शुरुवात करनी चाहिए ने बच्चों को किनकीन बात अध्यार नगर क्योंकि सर्व आर अपको हर एक चीज बारिक से बारिक चीज पता है यह पर सब्सक्राइब इसके आपने कहा कि बहुत लोग डिप्रेश हो जाते है कि डिप्रेशन आएगा यह बात आपको पता होनी चाहिए ना तो जब आपको पता हो था कोई दुख आने वाला तो आप अट-लीस तयार तो रहते हैं तो प्रॉब्लम आएगी मेरे को इतने मैसेज आते हैं इंस्टाग्राम पे सर मैं बहुत डिप्रेशन में हो जा रहा उनका आज मेंटर्शिफ चलता है कर ओल टाझन देगार में तो आपको अपना एक मेंटर ढूनना पड़ेगा जो आपको समय समय हमें करें और आपको जो 24 को 7 आपको अब्ली ने यह या तो आपको दोस्त तो सकता है या तो आपको टीचर हो सकता या आपको फैंपली फ्रे बुक्स जो हैं UPSC के वो आपके cover होने चाहिए सेकेंड जो है आप अपनी गलतियों से सीखें जैसे मैंने अपनी गलतियों सीखा कि भाई जो चीज नहीं करनी है जैसे कि फालतू एक्स्ट्रा बुक्स नहीं पढ़नी बहुत जाद है तो वह भी आपको अपका mentor ही बताएगा एक number fixed number of hours in a week आपके fix होने चाहिए वो schedule कोई भी बना सकता है तो आप किसी से help लेखते हैं आपने mentor से भी help ले सकते हैं mentor आपको पता है कोई भी हो सकता है तो उस तरीके से आप आगे बढ़ सकता है तो उस तरीके से resources की बात कर रहे थे limited resources कैसे बना है selection का क्या parameters होने चाहिए study material है मैं वही चीज़ कह रहा हूँ कि वो भी आपको ऐसा mentor ही help कर सकता है किसी ने किससे आपको बात करनी पड़ेगी या तो बहुत लोग YouTube से कर लेते हैं बहुत च्छी बात हैं बहुत लोग कोई mentor रून लेते हैं जिनसे help मिल जाती है मुझे रियास हर कोई अपना-पना material जैसे मैं एक चीज़ फिक्स रखता था कि बाई basic हर subject के लिए एक basic book होगी और करेंटरफेस के लिए एक basic material होगा है तो मेरा fix था यह मैंने discussion करके अपने mentor से ही बनाया था इसको है न तो यह चीज़ आप कर सकते हो सर जैसा कि आप mentorship की बारे में बता रहे थे सही guidance होनी वो जरूर होती है तो जैसे आप रियासत सर की बात कर रहे थे IS mentorship किलाते हैं इनसे किस तरह की benefit आपको मिली और क्या इनका best आपको लगा जो आपको लगता है कि कहने कहीं बचों की help मिलती है इनसे सबसे पहली बात की experience उनका खुद का दूहरा 24 को 7 availability इस preparation में चाहिए होता है तीसरा की एक समय के बाद जो last point है कि आपको एक point के बाद saturation हो जाता आपको पता निचलता मैं क्या गल्ती कर रहा हूं क्या सही कर रहा हूं आप वही answer लिख रहे होते हो वही नंबर आ रहे होते है आपको पता ही ने चलता चेंज कहां पर करना है तो वहां पर वहां पर चीज हेल्प करते हैं यह चीज थोड़ा सा चेंज करते हैं थोड़ा सा इसमें help हो जाएगी तो वहां पर एक्जाक्ली फीड़ा मिलता है जो experience बंदा है आपकी सर optional paper क्या है मेरा option sociology as a sociology अगर कोई student ले most important point option choose के निकल हो था आपका interest factor अगर जिसमें आपको interest हो आँख बंद करके लिजिए दूसरों की बात हो में मत आ यह कि इसमें number ज्यादा मिलता है इसमें यह content ज्यादा है ना वो सब मुझे लगता ज्यादा important है सबसे important है कि आपको interest आया ना other secondary factor primary factor शुट भी interest आना चाहिए आपको तीन साल चार साल पांच साल वही subject पढ़ना पढ़े मैंने 5 सट्रिम लिया था तो पांच जे साल वह पढ़ना पढ़िया क्या आप इंट्रेस्ट नहीं है और किसी ने कहा दिया नंबर आता वो ले लिए क्या पांच-शे साल पढ़ पाएंगे नहीं पढ़ एसे को कैसे देखते हैं क्योंकि बहुत सारे बच्चे बच्चों को इसमें बहुत दिखत होती इसके लिए वडाई है पोर क्या प्टापिक हो अनुक्तर पर नहीं ऊक्ति दिए सब रॉब्लम आती है कि आपको प्ता नहीं लगता है कि वहां पे जैसे बहुत कम नंबर दे हैं 98 माँ से यह इस बहुत कर रहा हुँ कि इस बार नंबर इंप्रूव वह होंगे तो लेट सी सर की गाइडेंस का भी कुछ इंपैक्ट है जिसके वहां से मैं तुबारा फिर इंटर्वी दे रहा हूं देखते हैं क्या होता अगे सर आंसर राइटिंग लिखने वक्त किन-किन वादों का धिहान रखे हैं जैसे बोलते हैं कि बुलेट पॉइंट में पैरगराफ में लिखना चाहिए ग्राफिक्स यूज़ करना चाहिए तो इसके वारा हम क्या गया आप ऐसा कुछ नहीं कि मैं मूल मंतर बता दूँ आप क्या होता है कि कुछन में चार पार्ट देखा और अपने तीनी पार्ट लिखा है ना तो वह एक प्रोबलम हो जाता तो वहां पर जाने कि कैसे पार्ट को ब्रेक करना ने किर वो बेसिकली सिखा दिया तो उससे मुझे बहुत हल्प मिल गई थी त़िस और कैसे लग र I could have done I'm really happy with it sir thank you very much and I hope के इस बार और भी अच्छा हो आपके लिए and all the best sir thank you thank you